यह पीड़ा है अगार चाहिए वेलकूम बैक टो मैं चैनल वाक्या देश्ट में हम आपके लिए लाहें फिर से कुछ नया रेसिपी मुमु छोल की रेस्पी घर में बहुत ही आसानी साथ बना सकते हैं बहुत ही सिंपल और इजी यह बनाना एक पर बनाएगा तो घर में सबको सबको पसंद आएगा यह मैंने मैदा लिया था उसरे मैंने देट चुट की नमक एड़ किया है टेश्ट के कॉर्डिंग अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से ही मिलाएग चलिए हमारा नमक इसमें मिल चुका है अब इसमें हम पानी मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा करके हम पानी इसमें डालेंगे इसमें आटा हमें थोड़ा टाइटी रखना है मुलायम नहीं रखना है यह हमारा मुर्गा मैंने फ्रेस करके रख लिया है प्याज मैंने काट लिया है यह सारी समान जो हम इस चिकन में डालेंगे चलिए डालते हैं चलिए इससे गोला को भोड़ लेते हैं अब हम इसमें कटी हुई प्याज डालेंगे मैं हम चिकन मसाला गरम मसाला डाले है यह मैंने जिंजर कारलिक का पेश्ट डाला है यह कस्मीरी लार्ज मिर्च बॉर्डर यह सोया सॉस यह टेस्ट के एक आउटिंग हम नमक डालेंगे अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से मिक्स करें सारा मसाला इसमें लग जाएगा इसे 20 मिनट के लिए छोड़ते हैं यहीं देखिए हमारा आता बिल्कुल एक्टम तयार है फूल चुका है पूरा हमारा आता लगव मैंने आदा गंटा के लिए से दिया था अब इसे हम छोड़ छोटी गोलिया बना लेंगे आप अपने हिसाब से ले सकते हैं यह देखिए हमारा तयार है अब इसे हम रोटी जैसा बेलेंगे बहुत ही सिंपल है बनाना इस ट्रिक को लेके आप लोग बना सकते हैं बहुत जल्दी बन जाता है हमें इससे भी परी रोटी बनाना है बने रही हमारे चैनल पर आगे बहुत कुछ दिखेगा कि हम किस तरह से बनाएंगे घारी के समानों से ही मोमो जोल यह देखिए अब इसे हम एक कटोरे के मदल से एक साइज में काट लेंगे पूरी के साइज में ही काटना है यह देखिए दम लगा के करना परेगा अब इसे हलके हलके हाथों से उठाएं और नहीं तो यह प्लेट में चिपक जाएगा यह देखिए कितनी असानी से निकल गया इसी तरह से यह बनाएं सिंपल है बनाना अब हम टमाटर की चटनी बनाएंगे बॉयल होने के लिए हम तीन टमाटर और रेट चीली दिये हैं अब इसे थरह हम बॉयल होने देएंगे 15-20 मिनट यह देखिए अब इसमें हम स्टफिंग डाल दिये हैं अब चारे तरफ हम पानी डाल दिये हैं अब इसे हम मोर लेंगे बहुत ही आशान है मोर ना ध्यान से बस देखें किस तरह से हम कर रहे हैं आप लोग मोमों भी घर में अराम से बना सकते हैं बहुत ही सिंपल है बनाना यह देखिए मैंने सारे बना लिया है यह मैंने गरम पानी के लिए दिया था अब इसमें हम बटर लगाएंगे इसी में हमारा मोमो रहेगा जिस चारो तरफ अच्छे से बटर लगा लेंगे आपके पास बटर नहीं हो तो रिफाइन ओयल भी लगा सकते हैं और इसमें हम सारा मोमो रख दिये हैं अब इसे 30-40 मिनट तक भाप देंगे चलिए अब इसे जाब देते हैं अब इसे होने देते हैं यह देखे हैं हमारा टमाटर भी लगबग होई चुका है इसका छिलका हटने लगे तो समझ जाएए कि हमारा टमाटर भॉल हो चुका है यह देखे इसे काट के ठंडा होने दे तभी मिक्सी में पीसे यह मैंने बदाम लिया है इसे थोड़ा तीन मिनट के लिए फ्राइ करेंगे भूनेंगे इसमें अब आप तील एड़ करेंगे इसे विकम्स कम पांस से छे मिनट तक भूनेंगे भूनना ऐसी इसे थोड़ा कलर चेंज नहीं करना है यह तो अलग टेश्ट आ जाएगा इसलिए बार बार चलाते रहें कि चलिए हो गया लगबग इसे हम निकाल लेत एक प्लेट में यह देखिए यह ठंडा हो चुका है अब हम तेल दिये हैं फिर से रेट मीट चाहिए दिये हैं धीमी आज पे ही करें इसमें हम प्याल डालेंगे और टामाटर डालेंगे ग्रीन चिली डालेंगे अब हम टामाटर भी डाल देंगे अब इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे 5-6 मिनट तर हमें जलाना है इसे हम जाब दिने थोड़ा सा भाप रगने के लिए देते हैं अब इसे भी हम एक पेस्ट बनाएंगे अब हम निकाल लेते हैं इसे हम ठंडा होने के लिए देंगे यह देखिए यह ठंडा हो चुका है इसका छिलका हम निकाल लेते हैं यह अलग चटनी बन रहा है ध्यान से देखे इस वीडियो को नमक डालके हम एक स्मूध चटनी घर में बना लिए हैं मुमो के साथ आप लोग ऐसे भी खा सकते हैं बहुत अच्छा टेस्ट आता है मार्केट जैसा मार्केट से भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा एक और घर में जुरू ट्राय करें यह देखिए यह सारे अब हम एक मिक्सी में पीस लेंगे दोनों को मिला के एक पेस्ट बना लेना है अब इसमें हम फ्रवाटर एड़ कर दे रहे हैं अब है स्मूथ पेस्ट बना लेंगे यह देखिए हम पीस लिए हैं कुछ इस तरह से कलर आया है अब करहाई में तेल डाल के करम करेंगे तेल डाल दिया इसमें कटी हुई लासन डालेंगे इसे चला लेंगे इसका कलर थोड़ा चेंज होने देंगे है अब कर दो नित्टा आओ छोगा है कि अब इसमें अब इसमें शारे मसाले हम डाल देंगे इसना अच्छा कलर आया है अभिसे अच्छे सा मिला लें खारे मसाले इसे में इसलिए इसे हमें बारबर चलाते रहाना है दोतीर मिनट पर आज को थोरा लो रखें मसाला पहलेगा बहुजाएगा तबी टेस्ट आएगा यह मिनमक डाल दिये हैं टेस्ट के काउडिंग यह से चलाते रहें चलिए पकने देते हैं मसाले को यह देखिए हमारा मुमो भी बिल्कुल तयार है यह देखिए लग में आप लोग भी आराम से बना सकते हैं यह देखिए हमारा मसाला लगबक त्यार है इसमें हम आप मुमो डाल देंगे अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे बस हमारा तयारी है मुमो जोड यह देखिए हम निकाल लिए हैं इसमें ओपर से दनिया पता डाल दे रहे हैं घर में एक वर ज़रूर बना के देखें बहुत पसंद आएगा बहुत लजीज है खाने में बहुत अच्छा टेस्ट आता है बहुत सिंपल है बनाना घर के ही समानों से आप लोग बना सकते हैं आई होप आज की रेस्पी आप लोगो पसंद आई होगी तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सबको सेयर जरूर करिएगा दोस्तों और फैमिले में ठाइक यो फॉर वाचिंग बाई बाई